गुरु सहभान ने सिख्खानू सिख्खी बख्शी, सिख्खी ने सिख्खानू सरदारी बख्शी, ए सरदारी एक मानते आदारत नहीं, इस दा आदार है, सुच्ची रैनी बैनी ते करनी, वाहे गुरु ते परोसा, उच्ची हिम्मत, नाम दा ब्यास, कीर्तन दा उचार, सत संग, ते गुरु नाल प्यार ए उच्चा ते सुच्चा जीवन जियोण दी जाच, दसां सद्गुरा ने जगत नु सिखाई, ते एसे ले, सिरी गुरु ग्रंत साइब जी रचे, सिरी दर्बार साइब जी दी स्थापना कीती, पर समेदा फेर आखो, राजसी मुश्कला आखो, जाँ फिर तन पदार दी बॉलता, साधे जीवना वेच, को संग ते एशो आराम प्रुएश कर गए, सिख्खी दी उच्चतानु खोरा लगगा, ते गिरावट आउन लगई, उच्चे जीवन काट गए, ते नाली प्रच सदकार भी कमजोर पैगया, एक्कीमी सदी वल जारे सिख्ख बच्चे बच्चियानू, मुडए एहसास हुआवे, के सिख्खी आपनियां कदरा कीमता कारण, किन्नी महान अते अनमोल है, सिख्ख होन दा फखर मैसूस होवे, अते मुओ निकले, I am proud to be a सिख्ख, अते बाकी लोग उसनु सतकार दी नजर नालवे खड़, साधी मन्शा एही है सच सव हमारा, तू धनी, सब जगत्वन जारा, राम रादे, सब पांडे तुदै साजया विच्वस्त हर थारा, जो पावे पांडे विच्वस्त सा निकले, क्या कोई करे विचारा जन्नानक को हर बक्सेया, हर भवित बनारा इस पवड़ी दे नाल अंकित दोश लुका अंदर सत्ग्रु जी बक्षिश करदे हन के जे मनुख बच्पन बिच एदे कोल साच सी, जन्नों बच्पन लंगे आते, उस साच गुआचना शुरू हो गया जवानी आई, इंज लगदा है के जवानी बिच एदे कोलों साच निकल गया साच निकलन करके एदा बड़ेपा पच्छतावे विच किते ना किते एदी समझ शक्ती कमजोर होगी ए संसार विच अपने आपनू ते संसार नू समझ ना सकिया ओ शक्ती जिसनू माया किया माया ने एदेते गलबा पालेया शिरी गुरु अमर्दाश जी महराज रामकली अनन्द सहिब इच पवित्तर बाणी जिसनू अनन्द सहिब कहके सतकार नल पकारिया जानदा इस बाणी अंदर सत्गुरु जी कहनदे मनुख दे कौल बच्पन बिच जो सिम्रन सी एकागरता सी साच सी उसनू जनम लेंदिया ही इसने गौा लेया लिव शुड की लगी तरिशना माया मर बरताया ए इस संसार विचा के संसार नू बुझ ना सकिया ए शलोक संसार नू असी किस तरीके नल देख रहे हैं इस दुनिया नी बास्तवक विच असलियत वाली सची तस्वीर की है तो साधे संमक पेश कर दे हन आओ पहला शलोक सर्वन करिये जी सलोक महला पहला पूड राजा पूड परजा पूड सब संसार कूड मंडपल, कूड माडी, कूड बैसन हार कूड सोयना, कूड रुपा, कूड पैनन हार कूड काया, कूड कपड, कूड रूपया पार कूड मिया, कूड बिबे, खप होए खार कूड कूड ने उलगा, विसरया करतार किस नाल की चै दोस्ती, सब जग चलन हार कूड मिठा, कूड माख्यों, कूड डोबै पूर नानक वखाने पेनते, तुद बाज पूडो इस स्लोक अंदर, वार वार शब्द रिपीट कीता गया कूड कूड दे अर्थ ने परम, पुलेखा, शाल, कपट, शलावा, फोबिया परम गया इसनू देख के, क्योंके एदी समझ द्रिस्टी, एदी सूज शक्ती कमजोर सी इस जगत तमाशे विच वाहिग्रू परमेशन ने कुछ कृष्मे, कुछ कौटक थोड़े चरदे रचे होएने एक कौटक जो आज दखाई दे रहे है, कल नू मिटन वाला है इस तरह अनगिनत कौटक संसार अंदर सदा पैदा उन्दे रहन देने और मिटने रहन देने, उसनों देख देख के जीव परम जानदा है और यदे रास मानन दे लई एदिच उलज के सचदा रस्ता त्याग देनदा है जे जिन्दगी विच कूड पनाया उस वेले जदों एपरम बिच आके इथे सदा थिर रहन दिया त्यारिया करन लगया मनुखनू जा पदा है के मैं एः रास सदा लई मान दे रहना प्यारिया वाहिगरू परमेशर तो बिना उस परम शक्ती तो बिना इते कुछ भी नहीं जो सदा थिर रहन है सब कुछ बिन सनहार है ये अनगिंत कौत कां बांग तेरा जीवन भी थोड़े जे चिरदा एक कौतक है फिर उलजिया क्यों प्यां सत्गरू ग्यान करौन देने प्यारे हो कूड राजा तूं जो राज पाग देख रहे हैं उस राज गदी ते बैठे होई राजे नों देखके परम गया है और पता नहीं अनगिंत कितने कमनों खोंगे जिड़े राजे नों देखके खुद राजा बनना चौन देने और राजा बन दी इच्छा देविच चूट बोल दे पहने देख दे हाँ एक राजे नों देखके दूसरे दा लोब जागिया इच्छा जागी मैं राजा बना उस इच्छा देविच चूट दा सहरा लेके ओ राजा बन दी इच्छा विच सत्गरु केंदे ए शाल राजा है परजा है सारा संसार जिसनों देख देख के तुम पर्मगे हैं और इसनों देख के चूटदा सहरा लेंदा पे हैं एते कौतक थोड़ चिरेने अजदा राजा कलनों गदी शड़ के तुर जाएगा ए राजगदियां ते अनगेंट आए अनगेंट चले गए मेरी मेरी कहरों करते दुर योदन से पाई बारहें योजन शतर चलाए था देही गरजन खाई ए थे कोई भी जो आया सो चल सी सब को आई वारी है सत्ग्रु केंदे प्यारे हों दूसरा शालदा रूप है मंडप माड़ियां ए महल माड़ियां बंगले आदिक कूड मंडप कूड माड़ी कूड बैसन हार किसे दा बड़ा बंगला देखके किसे दी बड़ी विल्डिंग देखके किसे दा बड़ा महल मकान बेखके मुनु किसे नू चंगे महलां विच बैठां देखके किसे नू महल माडियां बंगलें बढ़ियां बिल्डगां देविच सुख मानदा देखके उस बैसन हार नू देखके उदे वर्गा बंडी इच्छा विच चूट बोलदा पेए सत्गरू केंदे ए बैसन हार पाव एना विच निवास करनवाला ए महल माडियां ए भी एकेमे शलावा है प्यारे जिसने तेनू सच दे रस्ते तो दूर कर देता है तीसरा को तक कूड सोएना किसे दे कोल पेने हुया सोना चांदी ते ओस पेनन हार नू जीने गेने पेने हुयने उनू देखके भी परमगिया है सत्ग्रु केंदे ए सोना चांदी गैने आदक भी शालने तेनू पर महारे ने ते जिसने पहने वेने ओ भी तेनू पर महारे प्यारे तू उन्हा वर्गा बन दे लई ए गैने प्रापत करन दे लई भी चूट बोलदा प्या कूड काया कूड कपड किसे नू सोना देखके उदे वर्गे कपडे पहनन दी इच्छा विच उदे वर्गा रूप प्रापत करन दी इच्छा विच भी मनुख पर्मगे ए ओ कारण ने ओ कौतक ने जिडे मनुख दे अंदर चूटदा बीच बीच देन देने सत्ग्रु भी सब शलावा है कूड मिया कूड बीबी खाप होए खार मर्द ते औरत एक दूसरे प्रती बिम नू देखके पाव मर्द औरत नू देखके ते औरत मर्द नू देखके मन मेला कर लेना ए मर्द ते औरत सब शलावा रूप बन गया ते च्छाल विच इस शलावे विच आ हार है एक खुदाप बिंसन हार है एक बिंसन हार मनुख ए चूट देश पदार थानू थोड़ चिरा रेंड वाले पदार थानू देखके इनानल मुपा बेठा पूड कूड़ा नेह लगा विसरिया करतार कड़ी दुनिया ते नजर मारनी जदों कोई मनुख राज गदी दे लए बहुत बड़ा चूट बोलके उस सारे देश नू बिपता विच पा दिन्दा है सुचिया जावे ते ना ए राजगदिया सदा रहनिया ने ना राजगदिया ते बैठन वाला सदा रहना है वास्तवक विच एक दूसरे नू परमाले आ गया है ए शलावे ने अपना अ सर दखा देता है ते कूड़ दे विच नियो लगन करके विसरिया करतार साचनू पोल गया करता पुर्खनू पोल गया सत्गरु जी उपदेश कर देने किस नाल कीचा है दोस्ती सब जाग चलन हार प्यारे हो संसार ते जे सब कुछ एक दिन नस्ट हो जाना है बिनसन हार है फिर इस विच उलजना नहीं चाईदा संसारी रसानी चूट बोलन दी विरती त्यागनी है ए चूट ए कूड बड़ा मिठा लगरे है मनुखनू कूड मिठा कूड माख्यों शहद वांग मिठा लगरे है कूड डोबे पूर ए भी साचा है के इस चूट ने बड़े बड़ डोब देते ने जिसने चूट दा सहरा लिया एक दिन उस दी इजित मलिया मेट होगी जिसने चूट दा सहरा लिया एक दिन उतान पदार्थ पद्वियां चड़के दुनिया तो चले जवारी दोहाथ चार देखिया जावे ते जिन्दगी विच जिसने जितना ज्यादा च कूड़ो कूड़ हे वाहिगरू जी हे करता पुर्ख जीयो सत्गरू गुरू नानक देव जी महराज केंदे नानक अर्दास करदे हन अर्द करदे हन बेंती करदे हन के वाहिगरू जी तेरे तो बिनाए सब कुछ शाल है क्योंके इने साच दा ग्यान नी उन देना इने साच से जाट जीते केवल करता पुर्ख वल तीयान करके वएगी करता पुर्ख दा ग्यां कि में आवे ओ साच नंगी वेच कि में पनवे जिमें इस शिलोक अंदर कुड़ बार बार रपीट की ता गया है अगले शिलोक वेच साच शब्द बार बार रिपीट करके सच तांपर जानियां सच जानियां के में जावे आओ पहला शलोक सर्वन करिए फिर शलोक दी वीचार दे नाल जीवन दी जुगत गुरु तो प्रापत करांगे महला पहला सच तांपर जानियां जार दे सचा हुए कूड की मल उत्रै तन करे हच्छा दोए सच तांपर जानियां जा सच तरे पेयार नाओ सुन मन रहसियां तांपाए मूख दुवार सच तांपर जानियां जा जुगत जाने जीयो तर्तकायां सादक है विच्दे करता पीयो सच तांपर जानियां जा सिक सचीले देया जाने जीकी किछ पुन दान कर सच तांपर जानियां जा आत्म तीरत करे निवास सच गुरू नो पुछ के वहरे करे निवास सच सबना हुए दारू पाप कड़े तो ये नानिक वखान बेनती चिन सच पल्ले हुए पौड़ीदा नहिंड़त लिखाग जे मिले ता मस्तकल आई है गूड़ा लाल चछड़ी है होई इक मान अलखते आई है फलते वे हो पाई है जे वे ही कार बमाई है जे हो वे पूर्ब लिखे आ तांद तू उड़ दिना दी पाई है मत थोड़ी सेव कवाई है इस पौड़ी दे नाल अंकित दो शलोकां बिच्चों इस दूसरे शलोक अंदर सत्गरू जी सनु दस्देने के प्यारेों जीवन अंदर साच दी सुजी के में आवें उदे लिए असी की यतन करने ने शबद रपीट किता गया साच तांपर जानी है पाव मनुखनू साच दी अपने असली मूल दी मुड दी समझ तां आ सक दी है जे हिर्दे वेच साच होवे साच प्यारा लगदा होवे साच ते तुर्देयां एक रास एक अननद बनदा होवे ते जदो हिर्दे वेच साच आजावे फिर अंदरों कूड दी मैल उतर जान दी है कूड दी मैल मन विचों भी ते फिर तान भी पवितर हो जान दा है इसी मैल उतर जावे फिर जहुन दा एक टांग तवित्र गुर्बानी अंदर सत्गुरू जी ने सिखाया देख पराज्यां चंग्यां मामा पहनातियां जानाएं इसे परकार सत्गुरू जी केंदे अक्षी सूतक विखना पारतेनिया पारतान रूप प्राया रूप तक के म तान मेला कर लेना मनुख दी सब तुम बड़ी कमजोरी पराया तान देखके लोब पैदा कर लेना सब तुम बड़ी कमजोरी जदों हिर्दे विच ए साचा जावे फिर एक कूर दी मेल उतर दी है तान इतना पवित्र हुजंद है के आम तोरते यसी देख दे हां जिथे को पवित्र जीवन वाले अकाल चलना कर गे ओथे तीर्थ स्थान बन जान देने जिथे पवित्र जीवन वाले आंदा खून डुलिया होए ओथे शहिदी स्थान बन जान देने अगली पंक्तिवे सत्गरु जी कहने साच तां पर जानी है जां साच तरे प्यार तां साच दी स तुट जी आएगी जे साच दे नाल प्यार पैदा ओजा wheat साच दे नाल पैदा होनी निशानी है नाओं सुन मानरहशी है जेदो वाहिग्रु प्रमेशरदे नाम दी वीचार गुरु दे बचन गुरु दी बाणी सुन के गुर्बानी दी विचार सुन के मन अंदर खेडा पैदा उन्दा होवे समझ लेना अंदरों साच देनाल प्यार होना शुरू हो गया है तां पाए मोख दुआर फिर सुतंतर जीवन दा एक दर लब जान दा है सुतंतर जीवन दी सुजी आ जान दी है अगली पंक्ती बे सत्गरू जी कहने साच तां पर जानी है जान जोगत जाना है जीओ जे वाहिगरू पर मेशर दी बक्षिश दा सदका इसनू साच दा जीवन जान दी जोगत मिल जावे साच दे पैरा देन दी जोगत मिल जावे फिर इन अंदर साच दी सोझी आ सक दी है उदे ले तार्ट काया शादक है आपने हिरदे दे विच साच दा बीज बीजन वासते जिंदगी दे विच अंदरों आपने अवेरनेस पैदा करे साच तांपर जानियां जा सिख सचीले अंदरों साच प्रती जागरती तां पैदा होवेगी जे ए साच दी सिख्या सुनदा होवे साच दी वीचार सुनदा होवे पुदे ले सादन है सत संगत पवित्र गुर्बानी दा फैंसला है सत संगत कैसी जानी है जित है एको नाम वखानी है एको नाम हुकम है सत्गुर दिया बजाए जीओ फिर जिदों सत्संगत वेच्चों साच दी वीचार सुन दियां सुन दियां साच दे नाल प्यार पैदा हो जावे साच दी जीवन जोगत इसनू एक जयौन दा टांग मिल जावे दया जाने जीओ की फिरे दे अंदर परपकार दी विर्ती पैदा हो जावे किछ पुन दान करे पुन दे वारे सिख मत विच बड़ा सुन्दर शबद है दसवंद दसवंद सिखने देना किमे है उदे लेई मेरे गुरू दी बाणी दी एक पंगती है अकली कीच दान आज मनुख फजूल खर्ची ते बहुत कर दिनदा है खुशी गमी दे समाग मांदे उपर अपने रास मानन दे लेई जद गुरू गुरू दे पर चार दी गल आउंदी है गुरू दे पर चार दे पैसा खर्च करन दी गल आवे उथे मनुख दा मान संगड जान दे सत्गू केंदे जए कोई चांदे के हिर्दे बिच सत्चा जावे जए कोई चवंदे मेरे जीवन लिच खुशियाँ खेड़े याउन जे कोई चॵंदे मेरा परिवार मेरे पुतर तियां सुखी होपन उदे ली एक सादन ए भी है के सिख दसवंद ओथे कड़े जिस दे नाल गुर बानी दा परचार हो सके सत्गुरु जी ने गुरे तिहास पढ़ देया साड़े समने ए द्रिस्टी ए सदांत दे दीदार हों देने सत्गुरु गुरु अमर्दाह जी महराजी ने बचन कर देते सन के गुरु की सिख संगत अपनी दसानवानी किर्थ विचों दसवंद कड़े और गुरु के परचार काना ही गुरु कार पेजे दसमें पाथशा ने ते सिख लेई लाजमी कर देता सी जिसनु रहत नाम्यान देविच गुरु सिखाने साड़े तके बचन पहुंचाए ने दास नाख कार जो पारतान लियावा है तेसते दसौंद गुरु जो देई आज समा मंग करदा है कि आज गुरु बानी दे परचार दे ले अलेक्टरानिक मीडिया अती जरूरी है और एहम महत्ता रख़द है और अलेक्टरानिक मीडिया नू वर्तन वास्ते जो फंड्स दी जरूरत है उदे ले गुर्सिक खानदा दसौंद अगर दस पंदना परिवार अगे आउन अपना दसौंद इस गुर्बानी पर चार पर सार लई वर्तन ते एवी एक सादन है अपने अंदर साचदा रास बीजन वास्ते क्योंके सत्ग्रू जी दिये पंगती है दया जाने जीय की किछ पंदान करे फिर अगला है साचता पर जानिया जा आत्म तीर्थ करे निवास अपने अंदरों साचदे विचे शनान करना साचदा रास मानना दसवंद दे दो फैदे हो जान देने एक ते दसवंद दे नाल गुर्बानी दा पर चार हो गया ते दूसरा गुर्बानी दे पर चार दे नाल अंदरों आत्म तीर्थ दी दात भी मिल गई फिर साथ गुरु नू पुछ के बैरह करे निवास जेउन दा टांग गुरु नू पुछे सोचन दा टांग गुरु नू पुछे गुरु ने अपनी सोच भी दिती गुरु ने अपने वीचार भी दिते फिर साच सारे पापानों तोन वास्ते दवाई बन जानदा है एक मेडिसन बन जानदा है नानक बखाना बेंती जन साच पला होए उदे ले जिनना दे पले साच है जो साच दे जीवन ने पौड़ी अंदर सत्गरु केंदे जे उनना दी चन तोड़ी मिल जावे ते मस्तक ना लोनी चाही दी अपाब मुनुक परवाबत हों दे कि सेदा तान देखके तान देखके परवाबत हों दी बजाए ए देखने के तान कमाउन लगया उसने साच कितना कि कमाया अपने जीवन अंदर अपने करां दी करवार दी इस तरह दी वाईवरेशन पैदा करिए के आउन वाले बच्यां दी पीड़ी देखे के मेरा पिता साच कमा रहा है मेरी माता साच कमा रही है तान के आउन वाली जनरेशन साच कमाउन दे लई साच दे जीवनातों पर वावत होवे एथे मस्तक नल तूडी लौन दे अर्थने के साच दे जीवन वाले अनल निमरता वाला वरतों बे भार करके जे सिखिये थे उनना जीवनातों जिनना दे कुल साच है उदे ले कूडा लालच छड़ी है कूड़ दा लालच छड़ के ओ सुवाह ग्रूप परमेशन नो मन अंदर त्योना करिये क्योंके सदान्त है फाल ते वे हो पाई है जे वे ही कार कमाई है जे ओ जी कोई जीवन दी कार कमावेगा पाव जीवन जाउन दा टांग होएगा ओ जे फाल मिलन गे साचदे जीवन तों पर बावत होके साचदे जीवन तों कोई तांग सिखेगा जे होवाई पूर बलिखेया जे पूर बले करम उत्म उनगे तांग तोड़ते ना दी पाई है तोड़ते ना दी पाई है तो पाव निमरता विचा जाना मैं कुछ नहीं जान दा जो जान देने ओ जान देने जिनादे कुल सच है उना नू फिर आत्म स्मर्पन करके उना तो सिख के मत थोड़ी सेव गवाई है क्योंके जे मत दे अंदर एक टेक ओवे के साड़ी अपनी मत छोटी है एदेनाल सेवा करकरके एच छोटी मत दा एनू गवादेने पाव गुरू की मत प्रापत करनी है अज़ दे समय विच सब तो बड़ी सेवा है गुर्बानी दा परचार ते परसार जो अलेक्टरानिक मीडिये नल करना जरूरी है उदेली हर गुर्सिक अपना दसवंदे कतर करे और जेडियां संस्थामा अलेक्टरानिक मीडिये राही गुर्बानी परचार परसारन ले तुरियाने उनानू अपना दसवंद देल खोल के समर्पत करन तांके गुरू रहमत करन ए गुर्बानी दे ग्यान दे नाल समुची मनुखता सच दे राते तुरे अपसी प्यार दे राते तुरे उलन चुकानी खिमा फते के जानां जी वाई गुरू जी का खाल सा वाई गुरू जी की फते अज दे प्रोग्राम दे स्पंसर हन भी बितरन जीत कौर जी अर्दास है के वाई गुरू उननों सहत याबी बक्षिश करदे होए होर होर से मामा बक्षिश करां साथे सुनन वाले आँ दी पार्टिस्पेशन दास होागते सिख वेल्यूज नों उजागर करन वाले प्रोग्राम असी लगातार बनावांगे जिवें की इंटर्व्यूज विद प्रॉमिनेंट सिख पर्सनेलिटीज टॉक्स अन डिसकुशन रागाते अधारत गुर्बानीदार रस्पिन्ना कीरतन टेलेंटेट सिख्स in all fields of life विल बी प्रोजेक्टेड इस पर्योजन विच साड़ा कोई निजी स्वारत नहीं है ते ना ही कोई दिखावा अपनी कौम सिख पंसदी सेवाहित इनिकाज या फर्जदा करंदा एक तरला है